रहे सियासी उठापटक पर इंडिया न्यूज की बड़ी कवरेज लगातार जारी है। इंडिया न्यूज अपने दर्शकों को कर्नाटक से जुड़ी हर खबर लगातार सबसे पहले पहुंचा रहा है। विवादों के बीच येदियुरप्पा ने सुबह 9 बजे मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। येदियुरप्पा के मुख्यमंत्री पद की शपथ लेते ही BJP समर्थक खुशी से झूम उठे। ये दो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। शपथ लेने के बाद राज्यपाल ने उनको फूलों से नवाजा और बेंगलुरु में जश्न का माहौल है। BJP खेमे में जो उनके कार्यकर्ता हैं वो नाच गाकर अपनी खुशी का इजहार कर रहे हैं और येदियुरप्पा ने भी विक्ट्री साइन बनाकर लोगों को वहां पर अपना विक्ट्री साइन बताया। और येदियुरप्पा पहले से ही कह रहे थे कि वो 17 तारीख को शपथ ग्रहण करेंगे और उन्होंने 17 तारीख को शपथ ग्रहण करी, तो ये विक्ट्री साइन बनता है उनकी तरफ से। और शपथ लेते ही वो विधानसभा पहुंच गए काम करने के लिए और उनके जो कुछ खास लोग थे उनके साथ उन्होंने अपनी बैठक निर्धारित करी। तो कर्नाटक की हर खबर सबसे पहले हम इंडिया न्यूज पर आपको दिखा रहे हैं। अब जो सबसे बड़ी चीज जो उलझने जा रही है वो ये कि ये गणित कैसे जुटेगा। अगले 24 घंटे BJP के लिए बहुत क्रूशियल होने वाले हैं, क्योंकि कल सुप्रीम कोर्ट की 3 सदस्यीय बेंच में उसको अपना आंकड़ा सौंपना होगा कि कौन कौन विधायक उसके साथ हैं। दूसरी तरफ कांग्रेस और JDS का धरना प्रदर्शन लगातार जारी है। एक तरीके से कांग्रेस और JDS ने अपनी शक्ति का प्रदर्शन किया है। येदियुरप्पा के शपथ ग्रहण करते ही कहीं खुशी का माहौल था तो कहीं गम और विरोध का माहौल था। आप देख सकते हैं कार्यकर्ता जोश में थे, जश्न मना रहे थे और दूसरी तरफ कांग्रेस और JDS के नेता जो थे वो धरने पर बैठे हुए थे। गांधी जी की मूर्ति के नीचे वो सब धरने पर बैठ गए। अशोक गहलोत, बड़े बड़े नेता Siddaramaiah वहां पर मौजूद थे, गुलाम नबी आजाद उनके साथ मौजूद थे, जो नवनिर्वाचित विधायक हैं वो सभी वहां पर मौजूद हैं। और कुमार स्वामी ने भी सीधा निशाना BJP के ऊपर साधा और उनका साफ कहना था कि BJP अपनी सभी मशीनरी को अपने को विधानसभा तक पहुंचाने के लिए इस्तेमाल कर रही है। तो ट्विटर वॉर भी शुरू हो चुकी है। राहुल गांधी ने BJP सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कर्नाटक में बिना बहुमत की सरकार बनाकर BJP संविधान का मजाक बना रही है, देश लोकतंत्र की हार का मातम मना रहा है, BJP खोखली जीत का जश्न मना रही है। राहुल गांधी का ट्वीट आते ही फौरन BJP अध्यक्ष अमित शाह का ट्वीट आया। उन्होंने कहा कि लोकतंत्र की हत्या तब हुई जब कांग्रेस ने JDS से अवसरवादी गठबंधन किया। ये गठबंधन कर्नाटक के लिए नहीं बल्कि अपने फायदे के लिए दोनों ही पार्टियों ने किया है। ये तीन तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह कर्नाटक की राजनीति में जो सियासत इस समय कर्नाटक में उलझ गई है। मुख्यमंत्री पद की शपथ लेते हैं येदियुरप्पा, ये पूरा मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंच जाता है, वहां से स्टे नहीं मिलता है, राज्यपाल के फैसले को सही ठहराती है सुप्रीम कोर्ट। राहुल गांधी लगातार ट्वीट उन्होंने किया और हमला बोला BJP के ऊपर। कांग्रेस के जो नेता हैं, बड़े नेता जो वहां पहुंचे हुए हैं, Siddaramaiah जो एक्स मुख्यमंत्री हैं वो भी धरने पर बैठे हुए हैं, JDS के नेता भी उनके साथ हैं। तो एक तरीके से कहा जाए तो शक्ति प्रदर्शन कांग्रेस और JDS का जारी है।
आज इस देश में कॉन्स्टिट्यूशन पर जबरदस्त आक्रमण हो रहा है। आपने कर्नाटक में देखा, एमएलए एक तरफ खड़े हैं और गवर्नर दूसरी तरफ खड़े हैं। और आप जानते हो कोशिश क्या है कि अगर एमपी और एमएलए 8वीं पास या 10वीं पास नहीं है तो उसको एमएलए एमपी नहीं बनने देंगे, या प्रधानमंत्री अगर 8वीं और 10वीं पास नहीं है तो उसे हम प्रधानमंत्री नहीं बनने देंगे। यह क्यों कहा गया कि पंचायती राज लोगों को 8वीं 10वीं पास होना चाहिए? यह सौतेला व्यवहार क्यों हो रहा है आपके साथ? BJP के एमपी से मेरी बात हो जाती है पार्लियामेंट हाउस में, मुझसे कहते हैं, सीधा कहते हैं कि प्रधानमंत्री के सामने हम एक शब्द नहीं कह सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट पर आक्रमण हो रहा है, मगर सच्चा आक्रमण आपके ऊपर हो रहा है। जो आपकी पावर है, जो आपका हक है, वो आपसे छीना जा रहा है।
तो कांग्रेस और JDS मिलकर सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए और वहां पर अटॉर्नी जनरल और अभिषेक मनु सिंघवी के बीच बहस चली। सुप्रीम कोर्ट रात में 2 बजे खोला गया, 3 सदस्यीय बेंच पहुंची वहां पर और अभिषेक मनु सिंघवी ने साफ साफ कहा कि जब येदियुरप्पा ने एक हफ्ते का टाइम मांगा था बहुमत साबित करने के लिए, तो गवर्नर साहब ने बहुमत साबित करने के लिए 15 दिन का समय क्यों दिया? हमारे पास 117 विधायक हैं जबकि BJP के पास 104 विधायक हैं। जब हमारे पास संख्या ज्यादा है तो हमें शपथ के लिए क्यों नहीं बुलाया गया? शपथ ग्रहण की इतनी जल्दी क्यों है BJP को या राज्यपाल को? बहुमत के बावजूद राज्यपाल ने हमको मौका क्यों नहीं दिया? तो अभिषेक मनु सिंघवी ने बहुत वैलिड पॉइंट्स उठाए। दूसरी तरफ मुकुल रोहतगी ने भी जवाब दिया, राज्यपाल को पार्टी नहीं बनाया जा सकता। मुकुल रोहतगी अटॉर्नी जनरल हैं, उन्होंने कहा राज्यपाल के आदेश पर रोक नहीं लगाई जा सकती है। सुप्रीम कोर्ट का भी फिर बाद में यही फैसला आया, राज्यपाल का आदेश जुडिशियल रिव्यू के दायरे में आ सकता है, ऐसा अभिषेक मनु सिंघवी का कहना था। झारखंड, गोवा और जगदम्बिका पाल केस में सुप्रीम कोर्ट ने बहुमत की मोहलत घटा दी थी। अभिषेक मनु सिंघवी ने अपने सारे तर्क पेश किए। इस पर मुकुल रोहतगी ने कहा कि दोनों फैसलों की आलोचना हुई थी। गोवा में कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी जरूर थी, लेकिन सरकार बनाने का दावा पेश नहीं किया था, इसीलिए गठबंधन को गवर्नर ने इस जो इनवाइट किया था गोवा और मणिपुर में। तो इंडिया न्यूज ने पूरी रात लगकर आप तक हर अपडेट सुप्रीम कोर्ट का पहुंचाया और सुबह से लगातार हम भी हर बड़ी खबर, हर अपडेट आप तक पहुंचा।